नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी 50 फीसदी महंगाई हो भत्ता होने के बाद रेलवे कर्मचारियों के risk and hardship allowance की नई दरों के बारे में। जैसे कि जनवरी 2024 से महंगाई भत्ता 50 फीसदी हो चुका है, इसका फायदा रेलवे कर्मचारियों के साथ साथ सभी कर्मचारियों को अन्य भत्तों के रूप में भी मिलने वाला है। तो रेलवे कर्मचारियों का risk and hardship allowance कितना हो चुका है, इसकी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें लागू होने के बाद रेलवे के ट्रैक मेंटेनेंस को risk and hardship allowance की जो मैट्रिक्स है उसकी सेल आर थ्री एच टू के आधार पर risk and hardship allowance का भुगतान किया जाता है। ऐसे रेलवे कर्मचारी जिनका पे लेवल नाइन और उससे ऊपर का है उन्हें तीन हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, वहीं लेवल आठ और उससे नीचे वाले रेलवे कर्मचारियों को सत्ताईस सौ रुपये per month risk and hardship allowance का भुगतान किया जाता है। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार जैसे ही महंगाई भत्ता पचास फीसदी होता है तो risk and hardship allowance में भी पच्चीस फीसदी बढ़ोतरी करने की मंजूरी दी गई थी। तो इस मंजूरी के बाद अब ऐसे रेलवे कर्मचारी जिनका कि पे लेवल नाइन और उससे ऊपर का है उनको अब चार हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ, वहीं लेवल आठ और उससे नीचे वाले रेलवे कर्मचारियों को अब तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये per month risk and hardship allowance का भुगतान किया जाएगा। तो रेलवे कर्मचारियों के risk and hardship allowance में अब पर मंथ छः सौ पचहत्तर रुपये से लेकर आठ सौ पचास रुपये पर मंथ की बढ़ोतरी हो चुकी है। काफ़ी अच्छा फायदा ये रे, ये रेलवे कर्मचारियों को मिलने वाला है risk and hardship allowance के बारे में। उसके बाद में दूसरा अलाउंस यहाँ पर है कि स्पेशल ट्रेन कंट्रोलर्स अलाउंस, जो कि पहले पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मिलता था, पच्चीस फीसदी की बढ़ोतरी के बाद ये हो चुका है अब छः हज़ार दो सौ पचास रुपये। तो इस अलाउंस में भी साढ़े बारह सौ रुपये की पर मंथ बढ़ोतरी हो चुकी है। वहीं पर तीसरा एक अलाउंस है कंसिस्टेंट अटेंडेंस अलाउंस, जो कि पहले छः हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ मिलता था, पच्चीस फीसदी की बढ़ोतरी के बाद ये हो चुका है आठ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये पर मंथ। तो अच्छी खासी बढ़ोतरी इस अलाउंस में भी हो चुकी है। तो ये नई दरें हैं रेलवे कर्मचारियों के risk and hardship allowance, वहीं स्पेशल ट्रेन कंट्रोलर्स अलाउंस की, जो कि उन्हें एक जनवरी 2024 से दिया जाएगा। काफ़ी अच्छा फ़ायदा रेलवे कर्मचारियों को ये होने वाला है। इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ। चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हर एक यूजफुल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।